हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम उत्तराखंड चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड द्वारा स्वास्थ्य स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला परीक्षा 2024 की जो विज्ञप्ति यहाँ पर निकाली गई है, चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के अंतर्गत समूह ग के अंतर्गत स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला के रिक्त तीन सौ इक्यानवे पदों पर विज्ञापन चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड द्वारा निकाला गया है। तो ये एक फरवरी को ये विज्ञापन जारी किया गया है और जिसमें विज्ञापन संख्या है उत्तराखंड चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड परीक्षा नाइनटीन दो हज़ार तेईस चौबीस छियासी। जो विज्ञापन प्रकाशन की तिथि है ये एक फरवरी 2024 है और ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि है तेरह फरवरी 2024। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि है चार मार्च 2024 और शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि है चार मार्च 2024। तो यहाँ पे रिक्तियों का विवरण सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे। चिकित्सा स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग के अंतर्गत उत्तराखंड में समूह ग के अंतर्गत स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला जो हेल्थ एक्टिविस्ट होती हैं, इस पद हेतु टोटल तीन सौ इक्यानवे पद यहाँ पे हैं और रिक्तियों की संख्या घट बढ़ सकती है। तो जिसका लेवल थ्री वेतनमान है, जिसमें लेवल थ्री में जो आएगा इक्कीस हज़ार सात सौ से उनसत्तर हज़ार एक सौ, जिसमें अनुसूचित जाति की सत्रह पोस्ट, अनुसूचित जनजाति की ग्यारह पोस्ट, अन्य पिछड़ा वर्ग की छब्बीस पोस्ट, ईडब्ल्यूएस की अड़तीस पोस्ट और सामान्य अनारक्षित की दो सौ निन्यानवे पद यहाँ पे हैं। टोटल तीन सौ इक्यानवे पदों पर ये भर्ती निकली है और जनपदवार ये भर्ती है। जनपदवार पदों का विवरण भी यहाँ पे दिया गया है। सबसे पहले है अल्मोड़ा में टोटल तैंतालीस पद हैं, बागेश्वर में तेरह, चमोली में बत्तीस, चंपावत में तेरह, देहरादून में सत्तावन, हरिद्वार में नौ, नैनीताल में चौवालीस, पौड़ी गढ़वाल में चौंसठ, पिथौरागढ़ में सत्ताईस, रुद्रप्रयाग में सात पद यहाँ पे हैं और टिहरी गढ़वाल में अट्ठाईस, उधम सिंह नगर में चालीस, उत्तरकाशी में चौदह। इस प्रकार से टोटल तीन सौ इक्यानवे पद पदों पर यह भर्ती निकली है। पद का स्वरूप है जो अराजपत्रित है, नॉन गजेटेड पोस्ट है और इसमें अंशदायी पेंशन, अंशदायी पेंशन का मतलब है आपका न्यू पेंशन सिस्टम जो एनपीएस प्रणाली के तहत इसमें अंश के रूप में पेंशन मिलेगी और ओल्ड पेंशन स्कीम से आच्छादित यह पद नहीं है। वेतनमान जो है पे बैंड फर्स्ट बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ तक, जो पे बैंड दो हज़ार है, सातवें वेतन में जो संशोधित होकर लेवल थ्री पे मैट्रिक्स के इक्कीस हज़ार सात सौ से उनसत्तर हज़ार एक सौ पर ये वेतनमान है और लेवल तीन की ये जॉब है और जिसे पुराने ग्रेड पे सिस्टम में दो हज़ार ग्रेड पे इस पद का है। नेक्स्ट जो पॉइंट है फाइव, शैक्षिक अर्हताएँ, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला पद पर सीधी भर्ती के लिए अभ्यर्थी के पास निम्नलिखित अर्हताएं होनी आवश्यक हैं। सबसे पहले अभ्यर्थी के पास भारतीय नर्सिंग परिषद, Indian nursing council new Delhi द्वारा समय समय पर निर्धारित शैक्षिक योग्यता उक्त के अनुरूप बेसिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता प्रशिक्षण कोर्स जिसमें छः माह का प्रसव प्रशिक्षण सम्मिलित है, सफलतापूर्वक किया हो। दूसरा है अभ्यर्थी Uttarakhand nursing nurses and midwives council में सम्यक रूप से पंजीकृत हो।
और अन्य बातों के समान होने पर सीधी भर्ती के मामले में ऐसे अभ्यर्थी को अधिमान दिया जाएगा। और प्रादेशिक सेना में जिसका कम से कम दो वर्ष का एक्सपीरियंस हो, सर्विस हो और एनसीसी कैडेट कोर बी प्रमाण पत्र जिसने प्राप्त किया हो। तो यहाँ पे छः जीरो छः अधिमानी अर्हताएँ ये यहाँ पे दी गई है, इसमें उनको यहाँ पे अधिमान दिया जाएगा। नेक्स्ट है, अभ्यर्थी के पास Uttarakhand nurses and midwives council Dehradun में ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि तक स्थायी नवीनीकृत पंजीकरण प्रमाण पत्र होना आवश्यक है। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि के पश्चात जारी किए गए प्रमाण पत्र मान्य नहीं होंगे। आयु की गणना की निश्चायक तिथि एक जुलाई 2023 है और अभ्यर्थी की आयु की गणना एक जुलाई 2023 को न्यूनतम 18 वर्ष और अधिकतम 42 वर्ष से अधिक आयु प्राप्त न की हो। परंतु उत्तराखंड राज्य की अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और ऐसी अन्य श्रेणियाँ जो राज्य सरकार द्वारा समय समय पर अधिसूचित की जाए को उच्चतर आयु सीमा उतने वर्ष अधिक होगी जितनी नियमों में विनिर्दिष्ट की गई हो। नेक्स्ट है अधिकतम आयु सीमा में छूट। उत्तराखंड अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग के शासनादेश संख्या तेरह निन्यानवे एक्स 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 टू दो हज़ार पाँच दिनांक इक्कीस मई दो हज़ार पाँच द्वारा अधिकतम आयु सीमा पाँच वर्ष की छूट अनुमन्य संबंधित श्रेणी के कैटेगरी वाइज इसमें पाँच साल की छूट दी जाएगी। उत्तराखंड की स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित अभ्यर्थियों के लिए शासनादेश संख्या एक बारह चौवालीस दिनांक 21 मई 2005 द्वारा अधिकतम आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट अनुमन्य है। तो यहाँ पे जो शासनादेश हैं निर्धारित प्रारूप पे ये रिजर्वेशन का जो लाभ मिलेगा, पाँच वर्ष की छूट इसमें अनुमन्य है। नेक्स्ट जो पॉइंट है टेंथ, अनिवार्य और वांछित अर्हता। अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि तक उत्तराखंड राज्य का स्थायी निवास का प्रमाण पत्र धारित करता हो और उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि के अंतर्गत लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर समूह ग की ग के पदों की भर्ती के लिए अनिवार्य और वांछनीय अर्हता नियमावली 2010 समय समय पर यथा संशोधित के अनुसार निम्नवत है। शासन की अधिसूचना संख्या एक सौ चौंसठ दिनांक 28 जून 2019 द्वारा उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि के अंतर्गत लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर समूह ग के सीधी भर्ती के पदों पर विज्ञापन के लिए अभ्यर्थी पात्र होगा, जिसने अपनी हाई स्कूल और इंटरमीडिएट अथवा इनके समकक्ष स्तर की शिक्षा उत्तराखंड राज्य में स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों में उत्तीर्ण की, की हो। नंबर ग्यारह, अनापत्ति प्रमाण पत्र जो अभ्यर्थी आवेदन करने की तिथि को सरकारी सेवा में हो उन्हें विभागीय अनापत्ति प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। आरक्षण यहाँ पे लंबवत आरक्षण होगा और क्षैतिज आरक्षण यहाँ पे दिया जाएगा दोनों कैंडिडेट्स को यहाँ पे।
कैंडिडेट्स को यहाँ पे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल रिजर्वेशन का कैटेगरी वाइज यहाँ पे रिजर्वेशन दिया जाएगा। तो ये यहाँ पे विज्ञप्ति हमने डिस्कस की। नेक्स्ट यहाँ पे है जो परीक्षा योजना के संबंध में हम बात करेंगे। एग्ज़ाम ऑनलाइन सबसे पहले अठारह है, ऑनलाइन आवेदन पत्र कैसे भरा जाए, इसके लिए यहाँ पे आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं। सबसे पहले अभ्यर्थी को आयोग की website W W dot U K M S S B medical services board dot O R G पर जाकर अप्लाई पर क्लिक करना है। उसके बाद हेल्थ वर्कर फीमेल एग्जामिनेशन 2024 के क्लिक here पर जाएं और कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे तेरह फरवरी 2024 से ये लिंक उपलब्ध रहेगा। तेरह फरवरी से सभी कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकते हैं। तेरह फरवरी तक ये उपलब्ध रहेगा ये लिंक। और आप जो अंतिम तिथि है ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के लिए आवश्यक संलग्नक संलग्न अभिलेख और शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि चार मार्च 2024 है। तो ये महत्वपूर्ण दिशा निर्देश यहाँ पे जारी किए गए हैं मेडिकल सर्विसेज बोर्ड, चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड द्वारा। और यहाँ पे जो अभ्यर्थी के लिए तेरह विकल्प तेरह विकल्प में वरीयता क्रम के लिए यहाँ पे दिए गए हैं डिस्ट्रिक्ट्स जिनके कोड निम्नवत हैं। यहाँ पे अल्मोड़ा का इक्कीस और उत्तरकाशी तैंतीस, इस प्रकार से यहाँ पे ये कोड दिए गए हैं। नेक्स्ट है ऑनलाइन आवेदन पत्र जमा कर किए जाने की प्रक्रिया। फर्स्ट है रजिस्ट्रेशन करना है, सेकंड है एप्लीकेशन सबमिशन एंड थर्ड है फाइनल सबमिशन। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने का विवरण भी यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे फोटोग्राफ जो होगा आपका JPG format, joint picture photograph format में पचास के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। स्कैन किए हुए हस्ताक्षर होगी पचास के बी से ज़्यादा ये भी नहीं होने चाहिए और जेपीजी फॉर्मेट में ये इसका एक्सटेंशन होगा। नेक्स्ट बात करते हैं शुल्क की। शुल्क यहाँ पे जो अनारक्षित वर्ग के लिए तीन सौ रुपये है, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए डेढ़ सौ रुपये, ओ बी सी कैटेगरी के लिए तीन सौ रुपये और अनुसूचित जाति के लिए डेढ़ सौ रुपये, एस सी एस टी के लिए दोनों के लिए यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये शुल्क का प्रावधान किया गया है। और लास्ट में हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे चिकित्सा स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग और उत्तराखंड के स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला के अधियाचित पदों से संबंधित ऊर्ध्वाधर रिजर्वेशन का यहाँ पे पदों का विवरण यहाँ पे दिया गया है। तो ये विज्ञापन हमने डिस्कस किया आज की वीडियो में, बहुत दिनों से ये वीडियो आई है और नेक्स्ट वीडियो कंटिन्यू रहेगी। इसके बाद जो चैनल पर नए हैं चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस फॉर्म को आप ज़रूर भरिए। जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं, एक फरवरी ये विज्ञापन प्रकाशन की तिथि है, तेरह फरवरी 2024 को इसका विज्ञापन ये ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभ की तिथि है और ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि चार मार्च है। तो ये था वीडियो आज का। Thanks for watching video. नमस्कार।